हेलो दोस्तों, तो आज हम एक नया चैप्टर शुरू करेंगे जिसका नाम है द्विघात समीकरण, Quadratic equation. ठीक है, अगर हम इसके पहले चैप्टर की बात करें तो इस तरीके का एक चैप्टर था हमारे बुक के अंदर जिसका नाम था बहुपद। ठीक है, तो उस चैप्टर और इस चैप्टर में लगभग लगभग बहुत ज़्यादा सिमिलरिटी देखने को मिलेगी, मतलब समानता देखने को मिलेगी, ऐसा होगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं इस चैप्टर को। तो अगर हम बात करें इसमें द्विघात समीकरण के कि द्विघात समीकरण बोला किसे जाता है, तो ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे है कि दो घातों वाले समीकरण को द्विघात समीकरण कहते हैं। ठीक है, ये है व्यापक रूप में अगर हम द्विघात समीकरण की बात करें तो होता है a x square plus b x plus c is equals to zero, लेकिन यहाँ पर ए की वैल्यू कभी भी जीरो के बराबर नहीं होनी चाहिए। A not equals to zero का क्या मतलब है, ए की वैल्यू कभी भी जीरो के बराबर नहीं होनी चाहिए। अगर ए बी सी की बात करें तो ए बी सी वास्तविक संख्याएं हैं। ठीक है, मतलब इनको रियल नंबर्स बोला जाता है, वास्तविक संख्याओं को। चर राशि x में द्विघात समीकरण है, मतलब ये देख रहे हैं जो द्विघात समीकरण, इसमें चर राशि क्या है, x है। ठीक है, तो ये द्विघात समीकरण है। तो ध्यान देने वाली बात यहाँ पे ये है कि जो a x square plus b x plus c is equals to zero है, ये एक द्विघात समीकरण है। ठीक है, चलिए यहाँ पे द्विघात समीकरण के मूल की बात करते हैं। Roots of quadratic equation, roots of quadratic equation. अब इसमें देखिए, हमें ये देखना है कि द्विघात समीकरण के जो मूल होते हैं वो क्या करते हैं या कैसे होते हैं। ठीक है, देखिए वास्तविक संख्या अल्फा, हम बात करते हैं इसकी कि वास्तविक संख्या अल्फा द्विघात समीकरण a x square plus b x plus c का एक मूल होगा, जहां पर a की वैल्यू कभी जीरो के बराबर नहीं होगी। यदि यदि अब देखिए हम क्या करेंगे, इसमें x के प्लेस पे अल्फा पुट करेंगे, x के स्थान पर अल्फा पुट करेंगे तो a अल्फा का square plus b alpha plus c is equals to zero. कहने का क्या मतलब है कि अगर इसका एक मूल अल्फा है तो अल्फा को जब हम इस समीकरण में पुट करेंगे, रखेंगे, तो इसकी वैल्यू ज़ीरो के बराबर अगर आ जाती है तो हम बोलेंगे कि ये द्विघात समीकरण का मूल है। ठीक है, चलिए आगे देखिए, हम एक नोट की बात करते हैं। इसमें देखिए, यदि a x square plus b x plus c is equals to zero का एक मूल अल्फा है तो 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 फर्स्ट देखिए, x equals to ए यानी कि हम alpha, sorry x equals to alpha यानी कि हम अल्फ़ा की बात कर रहे हैं। X equals to alpha a x square plus b x plus c is equals to zero का एक हल है। ठीक है, मतलब हम ये बात कर रहे हैं कि अगर इसका एक मूल अल्फ़ा है तो इसका हल जो है वो अल्फ़ा होगा। ठीक है, अब या तो दूसरे तरीके से बात कर सकते हैं कि x equals to alpha a x square plus b x plus c is equals to zero को संतुष्ट करेगा। कहने का क्या मतलब है कि संतुष्ट करने का मतलब ये होता है कि अगर हम इस समीकरण के अंदर अल्फ़ा पुट करते हैं, अल्फ़ा को रखते हैं, तो इसकी वैल्यू ज़ीरो के बराबर होनी चाहिए। अगर ज़ीरो के बराबर हो जाती है मतलब अल्फ़ा इस समीकरण को संतुष्ट करेगा। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो एक बार इसे आप कॉपी कर लीजिए, फिर इसके आगे अपन देखते हैं। चलिए, तो अब हम इसके आगे देखते हैं। तो जो हमारी NCERT की किताब है इसमें हम सबसे पहले एग्जाम्पल देखेंगे, उदाहरण देखेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। ठीक है, तो अब हम बात करेंगे उदाहरण नंबर फर्स्ट। हम पहले की बात करेंगे। इसमें दो क्वेश्चन दिए गए हैं, अब उन दोनों को देखिए। देखिए इसमें बोला क्या गया है कि निम्न स्थितियों को गणितीय रूप में व्यक्त कीजिए। ठीक है, अच्छा अब इसमें दो पार्ट हैं। पहले को देखिए, बोल रहा है कि जॉन और जीवंती दोनों के पास कुल मिलाकर 45 कंचे हैं, दोनों पाँच-पाँच कंचे खो देते हैं और अब उनके पास कंचों की संख्या का गुणनफल 124 है। हम जानते हैं कि आरंभ में उनके पास कितने कितने कंचे थे, हम जानना चाहेंगे। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, इसमें ये बोल रहा है कि जॉन और जीवंती के पास जो कुल कंचे हैं वो 45 हैं। तो हम क्वेश्चन करेंगे तो लिखेंगे कि कुल कंचों की संख्या, कुल कंचों की जो संख्या है वो संख्या कितनी है, x। तो हम ऐसा बोलेंगे, सॉरी, कुल कंचों की संख्या कितनी है, 45। तो हम बोलेंगे कि कुल कंचों की संख्या है 45। बात समझ में आ गई। दोनों पाँच पाँच कंचे खो देते हैं तो ऐसा हम बोल देते हैं कि आरंभ, अच्छा दोनों को मिला के 45 कंचे थे। हम ऐसा मान लेते हैं कि माना जो जॉन के पास कंचे हैं, जो जॉन के पास कंचे हैं उन कंचों की संख्या अपन मान लेते हैं x। ठीक है, अगर जॉन के पास कंचों की संख्या x है तो आप बताइए कि जीवंती के पास कितने होंगे। तो हम कहेंगे कि जो जीवंती के पास कंचों की संख्या होगी वो 45 माइनस एक्स होगी। ज़रा ध्यान से समझिएगा, टोटल कंचों की संख्या है 45, जॉन के पास अगर x है तो जीवंती के पास कितना होगा, टोटल में से इसको घटा देंगे तो जीवंती के पास जो कंचे होंगे वही बचेगा, ठीक है। अच्छा, इसके बाद क्वेश्चन में बोल रहा है कि दोनों पाँच पाँच खो दे रहे हैं, मतलब हम बोलेंगे कि खो देने के बाद, खो देने के बाद दोनों पाँच पाँच कंचे खो देते हैं, उसके बाद जो जॉन के पास कंचे बचेंगे, जो जॉन के पास कंचे बचेंगे उन कंचों की संख्या कितनी होगी, x माइनस पाँच। अगर हम कह रहे हैं कि जॉन के पास x कंचे हैं तो पाँच अगर वो खो दे रहा है तो उसके पास कंचों की संख्या x माइनस पाँच बचेगा। और अगर पाँच जीवंती खो देती है तो जीवंती के पास जो कंचों की संख्या बचेगी इतना था, लेकिन इसमें से पाँच उसने खो दिया तो 45 माइनस एक्स माइनस पाँच ये होगा। अगर इसे सॉल्व किया जाए तो 45 में से 5 घटाएंगे तो 40 माइनस एक्स ये बचा, ठीक है। तो देखिए खो देने के बाद जॉन के पास इतने कंचे बचे और जीवंती के पास इतने कंचे बचे। बात समझ में आ रही है? हाँ जी। इसके बाद बोल रहा है कि दोनों का जो गुणनफल है वो 124 है। दोनों का गुणनफल मतलब इसका और इसका गुणनफल, यानी कि हम बोल रहे हैं कि जॉन और जीवंती के पास जो कंचे हैं उनका गुणनफल। तो देखिए हम लिखेंगे x माइनस पाँच गुणे अब 40 माइनस एक्स, तो 40 माइनस एक्स और ये टोटल दोनों का गुणनफल बोल रहा है कि 124 है, ऐसा क्वेश्चन में बोल रहा है। अब देखिए सॉल्व करेंगे तो x का मल्टीप्लाई 40 में करेंगे तो ये आएगा 40x, ऐसा आएगा, ठीक है। तो आप चाहें तो इस तरीके से नहीं तो आप इस तरीके से कर लीजिए कि सबसे पहले मल्टीप्लाई करेंगे x का 40 में, तो x गुणे चालीस ये होगा, फिर ये प्लस है और ये माइनस है तो माइनस और प्लस माइनस आ जाएगा, x गुणे x तो x गुणे x ये आ गया। फिर ये माइनस है ये प्लस, अब इसका मल्टीप्लाई इनमें करेंगे ना तो माइनस है ये प्लस है तो माइनस प्लस का मल्टीप्लाई माइनस होगा। पाँच का चालीस में गुणा करेंगे तो पाँच गुणे चालीस ये लिखेंगे, ठीक है। माइनस ये है माइनस ये है तो माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे प्लस पाँच का x में करेंगे तो पाँच गुणे x is equals to एक सौ चौबीस ये बनेगा, ठीक है। अब देखिए 40 का x में गुणा करेंगे तो 40x बनेगा, माइनस x का x में गुणा करेंगे तो x स्क्वायर माइनस पाँच का 40 में करेंगे तो 200 प्लस पाँच का x में करेंगे तो पाँच एक्स इज इक्वल्स टू एक सौ चौबीस, ठीक है, ये आ जाएगा। अब देखिए आगे कैसे सॉल्व किया जाएगा, ज़रा उसको देखिए। देखिए यहाँ पे ये चालीस एक्स है और ये पाँच एक्स है, तो ये टोटल मिला के बन जाएगा पैंतालीस एक्स माइनस ये ऐसे ही तो एक्स स्क्वायर, अब देखिए ये माइनस दो सौ ये रहेगा, ये प्लस है इधर लेके आइए, एक सौ चौबीस इज इक्वल्स टू ज़ीरो ये बन गया, ठीक है। अब ज़रा आगे समझिए यहाँ पे, अब ये इसको लिखेंगे तो पैंतालीस x minus x square minus दो सौ में से माइनस दो सौ माइनस एक सौ चौबीस, ये तीन सौ चौबीस बनेगा बराबर ज़ीरो, ठीक है। अब इस इक्वेशन यानी कि इस समीकरण को लिखने का सही तरीका क्या है, अब वो ज़रा देख लेते हैं। देखिए हम जानते हैं कि जो हमारा द्विघात समीकरण होता है उसको हम लिखते हैं a x square plus b x plus c is equals to zero, यानी कि सबसे पहले एक्स स्क्वायर, उसके बाद एक्स आएगा, उसके बाद कोई नंबर आएगा, ठीक है। तो इस हिसाब से जो हम इसको लिखेंगे, अब लिखने का तरीका देखिए क्या है। सबसे पहले हमें एक्स स्क्वायर को लिखना पड़ेगा और एक्स स्क्वायर किस में है, माइनस में, तो आप लिख सकते हैं माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। फिर किसकी बारी आती है, एक्स की, तो एक्स इसके आगे प्लस है तो प्लस हम लिखेंगे फोर्टी फाइव एक्स यानी पैंतालीस एक्स, उसके बाद इसका नंबर तो माइनस तीन सौ चौबीस, तो माइनस तीन सौ चौबीस बराबर ज़ीरो ये लिख देंगे। और देखिए ध्यान से, इसको आप कोशिश करिए कि ये हमेशा धनात्मक रहे यानी पॉजिटिव रहे, तो आप क्या करिए, सारे समीकरण को इस साइड लेके जाइए। जब इसको इस साइड लेके जाएंगे तो ये जो माइनस है इस साइड जाएगा तो क्या होगा, प्लस होगा, तो एक्स स्क्वायर, ये प्लस है, जब इसको इधर लेके जाएंगे तो ये माइनस पैंतालीस एक्स बनेगा, ये माइनस है इधर लेके जाएंगे तो प्लस तीन सौ चौबीस बनेगा, बराबर क्या आ जाएगा, ज़ीरो। और ये हमारा फाइनल इक्वेशन यानी फाइनल समीकरण बना, ठीक है। तो देखिए ध्यान से आ, समझना है, इतनी थोड़ी बहुत कैलकुलेशन आपको आती होगी, थोड़ा बहुत जो आपको मतलब इसको सॉल्व करने का तरीका है वो थोड़ा बहुत आता होगा, अगर आता होगा तो आप इसे संभाल सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की इसी में बात करेंगे। चलिए अब हम बात करने वाले हैं इसी में दूसरे नंबर के क्वेश्चन की। तो देखिए क्या दिया गया है, बोल रहा है कि एक कुटीर उद्योग में एक दिन में कुछ खिलौने निर्मित करता है। एक कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ खिलौने निर्मित करता है। प्रत्येक खिलौनों का मूल्य पचपन में से एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटाने से प्राप्त संख्या के बराबर है। किसी एक दिन, किसी एक दिन की बात हो रही है, कुल निर्माण लागत सात सौ पचास रुपये थी। तो बोल रहा है कि हम उस दिन निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या ज्ञात करना चाहेंगे, ठीक है। अब जरा क्वेश्चन समझिए, हम ऐसा मान लेते हैं कि जो उस दिन की बात है, उस दिन खिलौने निर्माण किए गए, उस खिलौने निर्माण मतलब खिलौने निर्माण किए गए उनकी संख्या x है। तो हम मानेंगे कि माना एक दिन में निर्माण किए गए निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या खिलौनों की संख्या x है, ऐसा मान लेते हैं, ठीक है। अच्छा, ये तो आपको समझ में आ गया है, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ और बोल रहा है कि प्रत्येक खिलौने का जो मूल्य है, तो हम बोलेंगे कि जो प्रत्येक खिलौने का मूल्य है वो 55 में से उस दिन निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या के बराबर है, ठीक है। तो 55 माइनस हम इतने खिलौने उस दिन यानी एक दिन में बना रहे हैं, तो ये पूरी की पूरी मूल्य हो गई, तो हम बोलेंगे इतना रुपया, ये पैसा हो गया, ठीक है। तो आगे हमसे क्या बोल रहा है, हमसे ये बोल रहा है कि एक दिन क्या होता है कि जो टोटल खिलौने बनाए जाते हैं उनकी कॉस्ट जो होती है वो 750 रुपये होती है। तो टोटल कॉस्ट, टोटल कीमत इतनी होती है, ठीक है। अब आप देखिए, हम कहेंगे कि ये एक खिलौने का दाम है और ये खिलौनों की संख्या है। तो एक खिलौनों की एक खिलौनों की कीमत अगर इतने रुपए है तो x खिलौनों की कीमत कितनी होगी, तो हम बोलेंगे कि x इंटू पचपन माइनस एक्स ये खिलौनों का प्राइस होगा, ठीक है। अब ज़रा समझिए, खिलौनों की संख्या इतनी है, एक खिलौना, एक खिलौने की कीमत इतने रुपए है, तो ये खिलौने की कीमत, ये खिलौनों की संख्या और टोटल ये क्या आ गया, पैसा। तो एक दिन में ये टोटल पैसा है और टोटल पैसा कितना है, 750 रुपया, ठीक है। मतलब हम बोलेंगे कि ये जो है ये इस, इस पैसे के बराबर होगा। ज़रा ध्यान से समझिए, अब गुणा करिए, x का 55 में करेंगे तो x गुणे 55 आप लिखेंगे, बीच में माइनस है इधर प्लस है तो माइनस आएगा, x गुणे x यानी x का गुणा इसमें करेंगे तो ये आएगा बराबर 750, ये आ गया, ठीक है। अब देखिए 55 का x में करेंगे तो 55x आएगा, माइनस x का x में करेंगे तो x स्क्वायर बराबर 750 ये बनेगा, ठीक है।
अब एक काम करना है कि सबको उठा के ना अपन इस साइड लेके चलते हैं। क्यों? क्योंकि जो हमारा द्विघात समीकरण है उसको हमेशा इस फॉर्मेट में लाना होगा, ठीक है। मतलब इस तरीके से ही हम लिखने की कोशिश हमेशा करने वाले हैं। तो देखिए <clears throat> इसको क्या करिए कि ये माइनस में है ना, इधर जाएगा तो किसमें बनेगा, प्लस में। तो आप इसको सबसे पहले लिख सकते हैं, तो एक्स स्क्वायर माइनस है, इधर गया तो किसमें आ गया, प्लस में। ये प्लस में है, इधर आएगा तो किसमें आएगा, माइनस में। तो पचपन एक्स ये बन गया। ये अच्छा, इन सबको इधर लेके गए हैं, ये किसमें था, प्लस में, तो आप प्लस सात सौ पचास लिख सकते हैं बराबर ज़ीरो। ये हमारा बन गया समीकरण, ठीक है। तो हमें इन दो क्वेश्चंस में यही बोला गया था कि इनको गणितीय रूप में व्यक्त करिए, जो कि हमने व्यक्त कर दिया है, ठीक है। चलिए, अगर ये समझ में आपको आ गया तो अब हम उदाहरण नंबर दो की बात करेंगे। अच्छा, ध्यान से आप इसे समझिएगा, ठीक है। मतलब ऐसा होगा कि आपको कोई बात समझ में नहीं आएगी, ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन आप कम से कम ध्यान दीजिएगा। अगर फिर भी आपको डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर जाके पूछ सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं दूसरे नंबर के उदाहरण की। तो देखिए, हम बात करेंगे उदाहरण नंबर दो। अब इसमें बोल रहा है कि जांच कीजिए कि निम्न द्विघात समीकरण है या नहीं, ये हमसे बोल रहा है। तो इसमें हम फर्स्ट की बात करें, इसमें चार क्वेश्चन दिए गए हैं, तो फर्स्ट की बात करें, आप बोर्ड स्क्रीन पे भी देख सकते हैं क्वेश्चन और हम आपको लिख के दिखा दे रहे हैं। ये दिया गया है x माइनस टू का whole square plus one is equal to two x minus three. ये पहला है, इधर हम दूसरा लिख दे रहे हैं सेकेंड। तो ये है x, x plus one, x plus one, फिर प्लस एट बराबर एक्स प्लस टू और एक्स माइनस टू ये दिया गया है, ठीक है। जरा आप समझिए, अगर हम इसको खोलें तो आप सबको पता है कि a माइनस बी का होल स्क्वायर कितना होता है। अगर नहीं पता है तो आप समझ लीजिए, होता है a square plus b square minus two a, तो a इंटू बी, तो टू ए बी ये हमारा फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो अगर आपको नहीं पता था तो आप इसे कॉपी कर लीजिए और पता कर लीजिए अब से। चलिए अब इसे खोलते हैं अपन। तो इसको खोलेंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस में टू का स्क्वायर माइनस टू ए, ए के प्लेस पे एक्स है और बी के प्लेस पे टू है, प्लस अब ये वन, तो one is equals to two x minus three, ये बन गया, ठीक है। अब देखिए इसको थोड़ा सॉल्व करिए, एक्स स्क्वायर दो का स्क्वायर कितना होगा, चार माइनस दो का दो में गुणा करेंगे तो चार और ये x, तो चार x plus one is equals to two x minus three, ये बनेगा। अब देखिए सबको ज़रा इधर लेके आइए, तो एक्स स्क्वायर प्लस, अच्छा फोर प्लस वन कितना होगा, फाइव माइनस फोर एक्स। अरे इतनी बात आपको समझ में आ रही होगी कि फोर और प्लस वन कितना होगा, फाइव माइनस फोर एक्स ये। अब इसको इधर लेके आइए, प्लस में है, इधर आएगा तो किसमें होगा, माइनस में, टू एक्स माइनस है, इधर आएगा तो किसमें आएगा, प्लस में, three is equals to zero, ये आ गया। अब देखिए एक्स स्क्वायर, अब यहाँ से ये पाँच है और ये तीन है, तो पाँच प्लस तीन कितना होगा, आठ होगा, माइनस चार है माइनस दो है, तो ये आएगा minus six x is equals to zero, ठीक है। अब हमें ये पता है कि इसको लिखना किसमें है, तो इसको हम हमेशा लिखेंगे a x square plus b x plus c is equals to zero, यानी कि एक्स स्क्वायर पहले आना चाहिए, तो पहले एक्स स्क्वायर आया है, फिर एक्स आना चाहिए, तो अब इसको, तो ये माइनस सिक्स एक्स है, तो minus six x plus eight is equals to zero, क्योंकि सी यानी इस नंबर की बात कर रहे हैं, प्लस में था तो प्लस एट, तो ये आ गया। अब जैसा कि हमने हमसे ये पूछा था कि आप ये चेक करके बताइए कि ये द्विघात समीकरण है कि नहीं है, तो हम कहेंगे कि क्या ये द्विघात समीकरण है? हाँ, तो ये भी द्विघात समीकरण है, क्योंकि पावर इसकी मैक्सिमम पावर यानी अधिकतम जो पावर है वो कितनी है, दो है, मतलब हम बोलेंगे कि ये द्विघात समीकरण है, ठीक है। चलिए अब ज़रा इसकी बात करते हैं और इसे आप कॉपी कर सकते हैं। और देखिए उदाहरण कराने का बस पर्पज़ यानी कि मतलब ये था कि आप सबसे पहले उदाहरण समझें, उसके बाद एक्सरसाइज आप अपने आप से भी कर सकते हैं अगर चाहें तो, अदरवाइज हम तो कराएंगे ही। हाँ जी, ज़रा अब इसको देखिए, समझिएगा हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, x का x में गुणा करेंगे तो x गुणे x आप लिखेंगे, फिर ये बीच में क्या है, प्लस है तो प्लस लिखेंगे, x का वन में गुणा करेंगे तो x गुणे वन ये आएगा, फिर प्लस एट है तो plus eight is equals to, ये क्या लिखा है, a प्लस बी और a माइनस बी। अगर आपको सभी को पता है फॉर्मूला कि a प्लस बी और a माइनस बी जो होता है वो होता है a square minus b square, ऐसा होता है, हाँ ऐसा होता है। तो अब यहाँ से आप लिख सकते हैं कि x square minus two square.
तो देखिए x का x में गुणा करेंगे x स्क्वायर आएगा, प्लस x का वन में करेंगे तो x आएगा, प्लस एट तो eight is equals to x square तो x स्क्वायर माइनस दो का स्क्वायर कितना होगा, चार होगा। ठीक है इतना। चलिए अगर बात समझ गए, अब सबको एक साइड लाइए, तो x square plus x plus eight, ये प्लस में इधर आएगा तो माइनस में, माइनस में है इधर आएगा तो प्लस में, तो plus four is equals to zero. अब ध्यान से एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, एक्स प्लस एट और प्लस फोर यानी twelve is equals to zero. अब आप क्या देखिए इसको कि क्या ये आपको a x square plus b x plus c is equals to zero की तरह दिख रहा है या नहीं। कुल मिला के आपको ध्यान क्या रखना है कि जो अधिकतम पावर है वो दो आनी चाहिए, लेकिन क्या इसकी अधिकतम पावर दो है? नहीं, अधिकतम पावर कितना है, एक। तो इसीलिए हम बोलेंगे कि ये द्विघात समीकरण नहीं है, मतलब ये द्विघात समीकरण नहीं बनाएगा। बात समझ में आ गई? तो इस तरीके से हमें चेक करना होगा। आप एक बात और ध्यान रख लीजिएगा, अगर हम इसमें ऐसी बात करें, समझिएगा, जैसे देखिए ये a x square plus b x plus c is equals to zero, ये द्विघात समीकरण है, हम कहेंगे है। इसमें ध्यान आपको क्या रखना है कि जो ए की वैल्यू है वो कभी भी जीरो के बराबर नहीं होगी, लेकिन इसमें हम b की बात करें तो b जीरो के बराबर हो सकता है और c भी जीरो के बराबर हो सकता है, लेकिन a कभी भी जीरो के बराबर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अगर a जीरो के बराबर हो गया तो जीरो गुणे x square plus b x plus c is equals to zero, और ये क्या आएगा, zero plus b x plus c बराबर ज़ीरो। तो ये तो एक रैखिक समीकरण होगा, ये कभी द्विघात समीकरण नहीं होगा। ठीक है, क्योंकि रैखिक समीकरण में पावर क्या होती है, एक होती है, लेकिन अगर द्विघात समीकरण की बात करें तो पावर कितनी होती है, दो होती है। तो हमें इस तरीके से चेक करना होगा। ठीक है, आप ध्यान रखिएगा ये और ये जीरो के बराबर हो सकते हैं द्विघात समीकरण में, लेकिन ये कभी जीरो के बराबर नहीं होगा। ठीक है, चलिए अब हम नेक्स्ट की बात करते हैं, यानी कि थर्ड नंबर इसी में।
हाँ जी, चलिए थर्ड नंबर की बात करते हैं अपन। इसमें क्या दिया गया है, x two x plus three is equals to x square plus one, ये दिया गया है, ठीक है। अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे कैसे, x का दो एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे तो x इंटू टू एक्स आएगा, हाँ, प्लस ये भी है प्लस ये भी है, तो प्लस मतलब इसके आगे प्लस है, प्लस का प्लस में गुणा करते हैं तो प्लस आता है, x का तीन में करेंगे तो x गुणे तीन is equals to x square plus one, ये आ गया। अब ध्यान से समझिए, x का x में गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर और टू से करेंगे गुणा तो टू एक्स स्क्वायर ये बन जाएगा, प्लस x का तीन में करेंगे तो three x is equals to x square plus one ये बनेगा। सबको एक तरफ लाइए तो two x square plus three x minus, ये प्लस है इधर आएगा तो माइनस एक्स स्क्वायर, प्लस है इधर आएगा तो minus one is equals to zero, ये बन गया। अब देखिए टू एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर जब घटाएंगे तो बनेगा एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस थ्री एक्स है तो three x minus one is equals to zero. और ये देखिए कि ये द्विघात समीकरण है या नहीं है, आपको इससे तुलना करना है कि a x square plus b x plus c is equals to zero. तो अधिकतम पावर दो है तो यहाँ पे भी अधिकतम पावर दो है, मतलब ये द्विघात समीकरण है, ठीक है। तो हम थर्ड को भी बोलेंगे कि ये द्विघात समीकरण है। बात समझ में आ गई। चलिए अब फोर्थ की अपन बात करते हैं, तो थर्ड अपन इरेज करते हैं। हाँ जी, चलिए फोर्थ की बात करते हैं हम। क्या दिया गया है, x प्लस थ्री का whole cube is equals to x cube minus four. अब ज़रा फॉर्मूले आप एक बार देख लीजिए, अगर फॉर्मूला आपको याद है तो ठीक है, अदरवाइज देखिए हम बात करते हैं a प्लस बी का होल क्यूब। फॉर्मूला होता है a cube plus b cube plus three a b और ब्रैकेट में a प्लस बी, ये हमारा फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो अब इसी तरीके से इसको हम ओपन करेंगे, अगर आपको याद नहीं है तो याद कर लीजिए। और ये इसमें हम अब मतलब इसको भी इसी की तरीके से ओपन करेंगे। तो देखिए x, अब x प्लस थ्री का होल क्यूब तो लिखेंगे x cube plus three cube plus three a b, तो a इंटू बी यानी x इंटू थ्री ब्रैकेट में a प्लस बी यानी x प्लस थ्री, तो x plus three is equals to एक्स क्यूब माइनस फोर ये बनेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ से एक्स क्यूब प्लस थ्री का क्यूब कितना होता है सत्ताईस, तीन का क्यूब कितना सत्ताईस, तो ये सत्ताईस प्लस तीन त्री के नौ, तो नौ एक्स, नौ तीन गुणे तीन नौ इंटू एक्स, तो नौ एक्स, और इसको अभी x plus three is equals to x cube minus four, इसको ऐसे ही आप रहने दो, ठीक है। अब देखिए x cube plus twenty seven plus, अब देखिए यहाँ से नाइन एक्स का गुणा करेंगे एक्स में, तो नाइन एक्स गुणे एक्स, ये प्लस का प्लस में गुणा होगा तो प्लस आएगा। नाइन एक्स का गुणा तीन में करेंगे तो नाइन एक्स गुणे तीन बराबर एक्स क्यूब माइनस फोर ये आएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ से कि <clears throat> अपन क्या करें ना कि सबको एक तरफ लेके आए, तो एक्स क्यूब प्लस, अब यहाँ से देखिए सत्ताईस है सत्ताईस रखिए, प्लस नाइन एक्स गुणे एक्स तो नाइन एक्स स्क्वायर बनेगा, नौ नौ गुणे तीन तो सत्ताईस, तो सत्ताईस एक्स बनेगा। इसको इधर लाएंगे तो प्लस है तो क्या बनेगा माइनस एक्स क्यूब, माइनस है इधर आएगा तो प्लस फोर बराबर ज़ीरो ये बनेगा, ठीक है। अब देखिए ये प्लस में है और ये माइनस में है, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। ये आपका बना सत्ताईस, सत्ताईस ये है और ये चार है, तो सत्ताईस और चार कितना होगा इकतीस, तो ये बन गया इकतीस plus nine x square plus अब ये ट्वेंटी सेवन एक्स बराबर ज़ीरो ये बना। लेकिन हमें इसको लिखना कैसे है, हमें इसको लिखना होता है a x square plus b x plus c is equals to zero के फॉर्म में, ठीक है। तो देखिए हम क्या करेंगे कि सबसे पहले इसको लिखेंगे, यानी nine x square plus twenty seven x, तो ट्वेंटी सेवन एक्स, उसके बाद ये किस में है प्लस में, तो plus thirty one is equals to zero. तो आप देखिए क्या ये इस फॉर्मेट में यानी एक्स स्क्वायर दिख रहा है, तो हाँ अधिकतम पावर एक्स स्क्वायर दिख रहा है, मतलब ये भी एक द्विघात समीकरण है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ से अगर बात करें तो हमारा ये टॉपिक यहाँ पे ख़त्म होता है और हम अभी तक केवल एग्जाम्पल किए हैं, ठीक है। तो हम अब नेक्स्ट जो हमारी वीडियो आने वाली है उस नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे इसके एक्सरसाइज की, यानी एक्सरसाइज नंबर 4.1 की बात करेंगे, ठीक है। तो हम अपनी सभा यहीं समाप्त करेंगे और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तो थैंक यू.